ये लुढ़कने वाले ढक्कन बहुत ही मज़ेदार खिलौना है। इसके लिए आपको दो बोतलों के ढक्कन, एक कंचा, थोड़ा सा टेप, card sheet, कैंची और गोंद चाहिए। पहले दोनों ढक्कनों के बीच में एक कंचे को रखिए और उनकी किनारों के ऊपर एक टेप लगा दीजिए जिससे कि दोनों ढक्कन आपस में जुड़ जाएं। बस ये याद रखें कि उनके बीच के अंदर एक छोटा सा कंचा है जो लुढ़कने का काम करेगा। उसके बाद में एक card sheet से आप इस तरह की आकृति बनाइए। इसमें जो आयताकार हिस्सा है उस पर गोंद लगाइए और ये आयताकार हिस्सा दोनों ढक्कनों की परिधि के ऊपर एकदम लिपट जाएगा। बस इसकी लंबाई इतनी होगी कि ये परिधि के ऊपर ढक्कन की लिपट जाएगा और बचेंगे क्या, केवल आदमी के पैर। उसके बाद में एक सिर वाला भी हिस्सा है जहां पर उसका बदन और सिर है, वहां पर भी थोड़ा सा गोंद लगाइए और पैरों के बिल्कुल विपरीत आप शरीर, धड़ और सिर वाले हिस्से को चिपका दीजिए। अब लीजिए, आपका खिलौना तैयार है खेलने के लिए। अब एक छोटा सा ढलान बनाइए, एक तरफ कुछ किताबें रखिए और एक लंबा सा गत्ता रख दीजिए। अगर आप इस खिलौने को ज़मीन पर रख करके थोड़ा सा हिलाएंगे तो वो सीसॉ जैसे, एक झूले जैसे थोड़ा सा रॉक करेगा। अब आप एक ढलान के ऊपर अपने खिलौने को रखेंगे तो वो लुढ़कता हुआ नीचे आएगा और देखने में आपको बेहद आनंद आएगा। इसको दोबारा एक बार देखिए, आप जैसे ही ऊंचे स्तर पर रखेंगे ये खिलौना लुढ़कता हुआ नीचे आएगा। आप चाहें तो उसका एक जोकर जैसा भी बना सकते हैं। ये देखिए, जोकर का ऊपरी हिस्सा, पिछला हिस्सा। अब ये जोकर बिल्कुल तैयार है और देखने में भी बहुत सुंदर लग रहा है। इसको भी अगर आप ज़मीन पर रख करके थोड़ा सा हिलाएंगे तो वो भी थोड़ा सा रॉक करेगा, बिल्कुल सीसॉ जैसा। इसको भी अगर आप ढलान पे रखेंगे, रैंप पे रखेंगे तो वो लुढ़कता हुआ नीचे आएगा और उसको देखने में आपको बहुत ही मज़ा आएगा। दोबारा देखिए और इस बार हम इसका फ्रंट व्यू देखेंगे। देखिए किस तरह से ये जोकर लुढ़कता हुआ सामने आ रहा है। इस खिलौने को बनाने में केवल दो खाली बोतलों के ढक्कन और एक कंचा लगता है और आप घंटों इसके साथ में खेल सकते हैं।